हेलो एवरीबॉडी, आज का जो वीडियो है ज़ीरो पीरियड में, ये आप थंबनेल देखकर ही समझ सकते हैं। ये उन बच्चों के लिए है जो स्कूल में पढ़ते हैं और बड़ा सपना होता है इनका एक बड़े अधिकारी बनने का, एक बड़े ऑफिसर बनने का। और देश में ऐसे कितने पद हैं वो ये भी नहीं जानते, पर उसके आसपास जो चीज़ें वो देख पाते हैं और जिनका प्रभाव उन पर होता है, उनमें से ये सबसे बड़ा पोस्ट है कलेक्टर। बच्चे, आप सब इन बातों से अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं, इस वर्ड से अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। ये जो शब्द है इसको आपने कई बार सुना होगा, आपके मन में आता भी होगा। वो स्टूडेंट जो खासकर नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं या बारहवीं कक्षा पढ़ते हैं और जो ऐसे जगहों में रहते हैं जहाँ पर शिक्षा का प्रचार प्रसार कम है, जानकारी कम है, सूचनाएं कम हैं, लोग बताने वाले लोग नहीं हैं, और अगर हैं भी तो पूरी तरह से वो जानकारी देने में अक्षम है, तो ऐसे लोगों के लिए ये वीडियो आज मैंने बनाया है। इसमें आप बहुत ज़्यादा तकनीकी पक्ष जानने का प्रयास न करें, इसीलिए मैंने पहले ही लिख दिया थंबनेल पर कि ये जो वीडियो है वो स्कूली बच्चों के लिए है। इनके सपने बड़े होते हैं, ये सोचता, सोचते बहुत बड़ा बड़ा है, पर इनको रास्ता दिखाने के लिए एक सही तरह का गाइडेंस होना बहुत ज़रूरी है। इवन बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो इन सब संभावनाओं से भरे होते हैं, परंतु उनको यही नहीं पता होता कि वो अपने सपनों को पूरा करने के लिए रास्ते कौन सी पकड़े। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम उन्हीं बच्चों से बात कर रहे हैं, कलेक्टर क्या, कौन और कैसे बनते हैं, मतलब किस तरह से आपको इसके बारे में जानना है और किन लोगों को अप्रोच करना है इसके लिए, इस पर हम बात करेंगे। वास्तव में कलेक्टर क्या होता है, इसको बनने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, और ये जो चीज़ है, ये जो पद है या ये जो प्रतिष्ठा है, उसको पाने के लिए किन किन परीक्षाओं से गुजरना पड़ता है। परीक्षा का जो डिटेल है वो हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हम आपको केवल आपकी जो ख्वाहिश है, जो आपके सपने हैं, उनको पूरा करने का शुरुआती जो तरीका है वो बताएंगे। आइए देखते हैं आज की इस वीडियो पर हम क्या जानना चाहते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा था वीडियो के कि आप इसमें कोई बहुत बड़ा तकनीकी पक्ष खोजने का प्रयास न करें। ये मैं उन बच्चों से बात करना चाह रहा हूँ जो कक्षा नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं या बारहवीं में पढ़ते हैं। वो ठीक से जानते भी नहीं हैं कि कलेक्टर का पोस्ट क्या होता है, कलेक्टर कौन होता है, कैसे बनते हैं, बट उनके दिमाग में और दिल में एक ख्वाहिश होती है। तो थोड़ा सा समझ लेते हैं उन बच्चों के साथ कौन है कलेक्टर।
कलेक्टर होता क्या है? कलेक्टर को हम लोग जिलाधीश या जिलाध्यक्ष भी कहते हैं। और अगर देखें तो वो ज़िले का सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी होता है। मतलब अगर शासकीय कर्मचारियों की हम तुलना करें तो वो सबसे बड़ा पावरफुल अधिकारी होता है, सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी होता है। कहीं कहीं इसको DM भी बोला जाता है, है ना, कहीं इसको कलेक्टर बोलते हैं, कहीं जिलाधीश, जिलाध्यक्ष, अलग अलग नामों से इनको जाना जाता है। इनके पास बहुत अधिकार होते हैं, इसके पास जो पावर्स होते हैं ना, कलेक्टर के पास बहुत ज़्यादा पावर्स होते हैं। इवन वो सारे विभागों को निर्देश देने की शक्ति रखता है। मतलब उसके ज़िले के अंदर, ज़िले के भीतर जितने भी विभाग हैं उनमें सब में उसकी दखल अंदाजी होती है। मतलब वो जिस विभाग को भी चाहे निर्देशित कर सकता है। यहाँ तक कि जिसको हम लोग सबसे बड़ा मानते हैं पुलिस, वो भी उसके अंतर्गत काम करने को बाध्य रहता है, उनके निर्देशों को मानने को बाध्य रहता है। तो आप समझ सकते हैं बच्चों कि ये जो पोस्ट है जिसको हम लोग कलेक्टर बोलते हैं वो कितना बड़ा पोस्ट है। तो पहले तो मैं आपको यही बता रहा था कि ये होता क्या है, कलेक्टर है कौन और उसके पास क्या पावर्स होते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं। अभी आप सब लोग स्कूल में पढ़ रहे हैं, छोटी उम्र है आपकी, मगर इस उम्र से सपने तो शुरू हो जाते हैं। तो आपको जरूर यह इच्छा होती होगी कि आप कब बन सकते हैं कलेक्टर, आप किस उम्र में जाकर के कलेक्टर बन सकते हैं, ये जरूर आपके मन में आता होगा। तो आप ये समझ लें कि जब आप 21 साल की आयु के हो जाएंगे, मतलब 21 वर्ष जब आपकी आयु हो जाएगी, तब आप इसकी परीक्षा की पात्रता रख पाएंगे। मतलब आप जब 21 साल की उम्र में पहुंचेंगे तब ही आप कलेक्टर बनने की परीक्षा दे सकेंगे। अधिकतम आयु की जहां तक बात है, मतलब 21 साल से कब तक, मतलब 21 साल में तो आप पहली बार परीक्षा दे सकते हैं, लेकिन ये परीक्षा कब तक दे सकते हैं, तो उसके लिए अलग-अलग नियम है और ये नियम अलग-अलग वर्गों के लिए है। सामान्य वर्ग के लिए 32 साल की उम्र तक वो परीक्षा दे सकता है, मतलब 21 साल से शुरू करके 32 साल की उम्र तक वो परीक्षा दे सकता है। जबकि ओबीसी जो है वो 35 साल की उम्र तक परीक्षा दे सकता है और एससी एसटी अनुसूचित जाति और जनजाति के लोग 37 यानी कि 37 साल की आयु तक इस परीक्षा को दे सकते हैं। ये अधिकतम आयु की सीमा है। लेकिन न्यूनतम आयु की सीमा मैंने आपको बताया कि जैसे ही आप 21 साल की उम्र के होते हैं आप इस परीक्षा को देने की पात्रता रखते हैं। आपकी तैयारी क्या है, कितनी है, ये दूसरी बात है, है ना, क्योंकि परीक्षा बहुत टफ है, बहुत कड़ी परीक्षा होती है, क्योंकि पूरे देश भर के लाखों लोग इस परीक्षा में भाग लेते हैं। तो तैयारी कैसे करना है, क्या करना है, ये बात की बात होगी। लेकिन आयु की जहां तक बात है तो 21 साल जैसे ही आपकी उम्र हो, हो जाती है आप इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। तो ठीक है भैया, 21 साल के आप अपन हो गए, है ना, 21 साल हमारी आयु हो गई, तो कौन सी परीक्षा देनी होगी भाई जिससे हम कलेक्टर बन जाएंगे? तो कलेक्टर बनने के लिए आपको देनी होती है upsc की परीक्षा, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग, ये इसका पूरा नाम है।
संघ लोक सेवा आयोग, जिसको हम लोग यूपीएससी के नाम से जानते हैं। और यूपीएससी एक परीक्षा की एजेंसी है। जैसे आप लोग बोर्ड परीक्षा देते हैं ना, तो आपका स्टेट बोर्ड है या सीबीएसई बोर्ड है या आईसीएसई बोर्ड है, तो ये बोर्ड आपकी एग्ज़ाम लेते हैं। आप स्कूल में पढ़ते हैं लेकिन एग्ज़ाम स्कूल नहीं लेता। एग्ज़ाम आपका जो बोर्ड एग्ज़ाम है वो या तो सीबीएसई लेती है या आपका स्टेट बोर्ड लेता है, या फिर आईसीएसई में अगर आप पढ़ रहे हैं तो आईसीएसई लेती है। तो वैसे ही यूपीएससी जो है वो कलेक्टर बनाने की परीक्षा को लेता है और इसी तरह से बहुत सारी परीक्षाएँ लेता है ना, तो आप ये भी कंफ्यूज मत होना। यूपीएससी एक एजेंसी है जो तरह तरह की परीक्षाओं का आयोजन करती है। उनमें से एक सबसे बड़ा प्रमुख होता है वो है CIVILSERVICE एग्ज़ाम। इसके अंदर जो परीक्षा होती है उसको पास करने वाले लोग कलेक्टर बन पाते हैं। और सामान्य रूप से ये परीक्षा हर साल होती है, कुछ परिस्थितियाँ अलग हो जाएं तो बात अलग है, अन्यथा सामान्य तौर पे हर साल में एक बार ये परीक्षा होती है। उसका, उसकी पूरी सूचना निकलती है। आजकल तो वेबसाइट और उसका ज़माना है, तो यूपीएससी की वेबसाइट पे आप जाएंगे तो आपको इसकी भी जानकारी मिल जाएगी कि कब कब किस किस साल में ये वैकेंसी कब कब आई है और कितनी संख्या में आई है। एक और सवाल का जवाब मैं आपको दे दूं, जब 21 साल की आपकी उम्र हो गई और आप 35 साल तक दे सकते हैं तो 21 साल से लेकर के 35 साल तक हर साल तो आप परीक्षा नहीं दे पाएंगे। इसके भी कुछ अपने नियम हैं। नियम यह है कि सामान्य वर्ग का यदि विद्यार्थी है, सामान्य वर्ग का कोई युवक है, तो अधिकतम वो छः बार दे सकता है, सिक्स टाइम उसको मिलते हैं परीक्षा देने के। 21 साल की उम्र से लेकर के 32 साल की उम्र तक वो ज़्यादा से ज़्यादा छः बार इस परीक्षा में शामिल हो सकता है। सातवीं बार उसको शामिल होने का मौका नहीं मिलता, पात्रता नहीं रहती। ये ओबीसी के लिए नौ बार है और एससी एसटी के लिए सैंतीस वर्ष की उम्र तक जितनी बार चाहे वो परीक्षा दे सकते हैं, उनके लिए अवसर की बाध्यता नहीं है। तो ये तीनों कैटेगरी के लिए अलग अलग नियम हैं, सामान्य वर्ग के लिए, ओबीसी के लिए और एससी एसटी के लिए। ये प्रयास का है, मतलब आप इतने देर इतनी बार उस परीक्षा में बैठ सकते हैं। अगर आपका पहली बार में हो गया तो बड़ी अच्छी बात है, आप दू, को दूसरे बार की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। लेकिन अगर आपका पहली बार में नहीं हुआ तो आप दूसरा प्रयास कर सकते हैं। अगर पांच बार भी नहीं हुआ तो आप छठवें प्रयास तक भी जा सकते हैं। ये इसमें नियम है। एक चीज़ और जान लें हम कि कितने चरणों में होती है परीक्षा। मतलब ये आप समझिए कि आपके ड्रीम का, आपके सपने का, जो सोचने का आपका विस्तार है वो यहाँ पर आकर के असली ख़त्म होता है। आपका सपना ख़त्म होता है और काम चालू होता है। कि कितने चरणों में होती है परीक्षा। परीक्षा जो है वो तीन चरणों में होती है। पहली चरण की जो परीक्षा होती है जिसको हम लोग प्रारंभिक परीक्षा कहते हैं, इसको हिंदी में प्रारंभिक परीक्षा और अंग्रेजी में प्रिलिमिनरी या प्रीलिम्स बोलते हैं नॉर्मली। आप अगर अपने सीनियर्स के मुंह से सुनोगे तो ये बात आपको सुनने मिल जाएगी, प्रीलिम्स दिया था मैंने। तो प्रीलिम्स जो है प्राथमिक परीक्षा होती है। इसमें से चयनित किए गए लोग ही दूसरे चरण में जाते हैं। मतलब अगर आपने पाँच लाख या तीन लाख या चार लाख लोग इसमें बैठे तो उसमें से जितने लोगों को यूपीएससी चयनित करेगी दूसरे चरण के लिए, वो लोग जाकर के मुख्य परीक्षा देंगे, जिसको हम लोग मेंस कहते हैं। आपकी यात्रा यहीं समाप्त नहीं होती, इसके बाद आपको गुजरना होता है साक्षात्कार से, जिसको इंटरव्यू कहते हैं। इंटरव्यू देने के बाद जो फाइनल लिस्ट बनती है, उस लिस्ट के बाद आप बन पाते हैं कलेक्टर। यानी कि और भी चक्र हैं, बहुत सारे और तकनीकी पहलू हैं। जब आप थोड़े बड़े हो जाएंगे या थोड़ा समझना चालू कर देंगे तो उन चीज़ों को भी आप आसानी से समझ पाएंगे। अभी मैं आपके साथ इस वीडियो में इसीलिए मोटी मोटी बातों को डिस्कस कर रहा हूँ, ताकि आपका जो सपना है उसकी दिशा में आप थोड़ा सा आगे और बढ़ें, थोड़ा और सोचना चालू करें। तो बच्चों, ये एक छोटा सा आपके लिए जानकारी भरा वीडियो था, जिसमें मैंने आपको बताया कि अगर आपकी ख्वाहिश है, आपके सपने हैं, तो आप उसकी दिशा में ज़रूर काम करना चालू कर दें और 21 साल की उम्र में आप इस परीक्षा में शामिल हो जाएं। और बाकी जानकारियाँ इसकी आपको आने वाले वीडियो में दूंगा, जहां पर आपको पूरी तकनीकी तौर पे समझाऊंगा कि कौन सी परीक्षा में क्या पढ़ना चाहिए या किस परीक्षा में आपको क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं। ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी वीडियोस में। मगर अभी आप इनिशियल लेवल पे, अभी आप स्कूल में हैं, आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। कौन सी तैयारी? मानसिक तैयारी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।